Hello friends नमस्कार आपका स्वाम करते हैं आज की एस वीडियो में आज हम बात करेंगे doorstep banking के बारे में अब private bank के तरहीं सरकारी बैंक याने की public sector banks भी आपको doorstep banking का option provide करा रहे हैं government banks ने doorstep banking provide कराने के लिए एक company के साथ tie up किया है जो आपको तीन तरीके से doorstep banking का facility provide करती है पहला टोल फ्री नमबर आपको इस्क्रिन पर शो हो रहा है इसको यूज़ करके आप इस फैसिलिटी को यूज़ कर सकते हैं दुसरा सेकिंड आप डोर स्टेब बैंकिंग के नाम से गूगल प्ले या एप स्टोर पर जाकर एप डाउनलोड कर सकते हैं थर्ड आप वेब पोर्टल पर जाकर psbdsb.in पर लॉगिन करने के बाद भी इस सर्विस का यूज़ कर सकते हैं चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान दें कैसे आपको इस सर्विस के लिए खुद को एंडरोल करना है कैसे आपको अपना एकाउंट डाइड करना है क्या-क्या सर्विसिस हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हैं और कैसे अपना कीमती समय बचा सकते हैं तो ये सारी सीधर जानने के लिए इस वीडियो को लाश्टर देखिएगा दोस्तों गूगल पर सर्च करेंगे PSB, DSB इसको सर्च करने के बाद ये पहला लिंक आपको शो हो रहा है यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे Doorstep Banking Home ये किसी एक बैंक के लिए नहीं है ये जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक से हैं उन सभी के लिए facilities अवेलिबल है अगर Doorstep Banking के बारे में आप details में inquiry करना चाहते हैं या information लेना चाहते हैं तो आप ये media वाला tab जो है इस पर आप click करिएगा यहाँ पर आपको एक PDF शो हो रही है इस PDF को डाउनलोड करके इसके बारे में और अधिक जानकरी ले सकते हैं इसमें आप देख सकते हैं कि सभी जो जितने भी बड़े nationalized banks हैं वो सभी इस portal पर available हैं तो ये किसी एक bank से related नहीं है आप किसी भी bank के खाता दारक हैं आप इस service को use कर सकते हैं तो देखें यहां पर दो तरह की services प्रोवाइड कराता है ये portal पहली non-financial services दूसरी cash deposit या cash withdrawal non-financial services में ये कौन-कौन सी services हैं जो आपको प्रोवाइड कराता है वो हम यहां देख लेते हैं non-financial banking services में ये आपको प्रोवाइड कराता है pickup of negotiable instruments, pickup of new checkbook requisition slip अगर आपको नई checkbook चाहिए तो उसके आप application बेश सकते हैं form 15G, 15H forms आपके यहां से collect होगा और वो बैंक में submit हो जाएगा pickup of IT, income tax या GST चलाएगा अगर आपको कोई loan चल रहा है और उसमें आप हर महीने चाहते हैं एक fixed amount आपके खाते से redact होकर के loan account में deposit हो जाए तो उसके लिए भी आप sending instruction के request doorstep banking के मादिम से bank को बेश सकते हैं अब बात करते हैं delivery, किन services की bank आपको करेगा तो जैसे आपका अगर account statement आपको चाहिए तो आप bank को request कर सकते हैं non personalized checkbook अगर आपको चाहिए, draft या pay order आपको चाहिए तो भी आप bank को request कर सकते हैं delivery of term deposit receipt यानि कि अगर आपकी कोई FD आपने open कर आई है अगर आप उसकी request उसकी receipt अगर आप चाहते हैं तो आपको वो bank deliver कर देगा आपको TDS या form 16 जो income tax बनने के लिए आपके लिए जरूरी है अगर आप उसको certificate का issuance यानि कि उसका certificate अगर आपको चाहिए तो उसके लिए भी आप bank को request कर सकते हैं prepaid instrument और gift card यानि कि अगर आप एक top up amount का कोई भी gift card या instrument जो bankों में available है अगर आप उसकी delivery चाहते हैं तो वो भी आपको bank deliver करेगा अब बात कर लेते हैं कि इस site पर या इस portal पर हम login कैसे करेंगे तो इस service में use करने के लिए आपको सबसे पहले list of centers पर जाना होगा वहाँ जाने के बाद आपको अपना state select करना होगा और आपको देखना होगा कि आपके यह service available है या नहीं अगर आपके यह service available है जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ कि मुरादबाद में यह service available है तो मैं web portal वाला option यहां से select करूँगा तो मैं यहां login कर पाऊँगा अगर आप google play store से आप app download करना चाहते हैं तो यहां पर आप click करके अपने mobile पर link send कर सकते हैं app store पर अभी app available नहीं है कुछ दिनों में यह app store पर भी आ जाएगी चलिए दोस्तों मैं try करता हूँ web portal से service को use करने का try करता हूँ यहां पर हम सबसे पहले not registered है तो आप sign up करेंगे sign up के लिए आप सबसे पहले हाँ पर sign up पर click करेंगे जहां पर आपको आपका number enter करना होगा उसके बाद यह capture दे रखा है इसको आप यहां पर enter कर देंगे और proceed करेंगे प्रोशीट करेंगे प्रोशीट करने के बाद आपके mobile पर को टीप आये का जिसको आप यहां पर enter कर देंगे और verify करेंगे verify करने के बाद वो आपसे कुछ आपकी details मांगे जिसे आप यहां पर enter कर लेंगे जैसे कि आपका नाम है यहां पर अपना email id एंटर कर लेंगे यहां पर एक फोर डिजिट का पिन सेट कर लेंगे इसके बाद टर्म्स और कंडिशन को एक्सेप्ट करेंगे और प्रोफाइल क्रेट करेंगे देखें यहां पर एक मैसेज आ रहा है अब आप यहां पर क्लिक करने के बाद आगे बढ़ जाएंगे यहां पर कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखाई देगी जहां पर आपको लेफ्ट में कुछ आप्शन शो हो रहे हैं जिसमें आप होम ओर इस्ट्री यह सारे आप्शन देख रहे हैं इस पर देख सकते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं पिन चेंज कर देंगे यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको सारे ही बैंक जितने हैं, यहाँ पर विश्वो हो जाएंगे, आप किसी यही बैंक के कस्टेमर हों, इस सर्विस का use कर सकते हैं, तो चलिए मैं स्अलेट कर लेता हूँ पञजाब National Bank, यहां पर जब आप पंजाब नेशल बैंक सेलेट करेंगे तो एक OTP आपके फोन पर आएगा जो आप एंटर कर लेंगे और यहां वेरिफाई कर देंगे मैं हां से भी एकाउंट सेलेक्ट कर लूँगा और इसको फ्यूचर यूज के लिए भी सेलेक्ट कर लूँगा और प्रोसीड करूँगा प्रोसीड करने के बाद देखे वो delivery request और pick up request ये दो request शो कर रहा है जिसमें से मैं आपको इसी भी select कर सकते हैं delivery request में demand draft, term deposit received, gift card, account statement, tds form 16, non-personality checkbook, pay order ये सारी services का use आप ले सकते हैं pick up request में आप देख सकते हैं यहां से आप अपने यहां से बेख सकते हैं bank को standing instruction वगरा कुछ भी चलिए देखे अब मैं एक option यहां पर select करके देखता हूँ account statement के लिए अपना request करेंगे bank को देखे यहां पर आपको option दिखा रहा है कि या तो आप last month का request कर सकते हैं last three months का या other dates का वी आप select कर सकते हैं तो चलिए मैं last three months select करता हूँ next click करता हूँ यहां पर आप देख सकते है last three months का आपको statement मिल जाएगा जिसका charges आपको यहां पर लिखकर आ रहे हूँ और आप इसको next करेंगे next करने के बाद वो आपसे एक address select करने के लिए कहेगा आप address select कर लेंगे अपना और उसके बाद इसको next करेंगे यहां पर आपको जो सबसे pass की जो branch होगी जो इस service को provide कर आ रही है वो आपको select करने का option आ जाएगा आप चाहें तो यहां से branch change भी कर सकते हैं मगर आपको यह देखना होगा अगर वो आपको other option दिखा रहा है यहां पर किसी और branch का तो आप select कर लेंगे नहीं दिखा रहा है तो आपको इसी branch से request select करने है आप इसको next करेंगे next करने के बाद आप इसमें date select कर सकते हैं कि कव आपको delivery चाहिए और time के slot select करना है उसके बाद आप next करेंगे तो आपको यह देखिए पूरा दिखा रहा है कि आपको account detail जिस account का आपको statement चाहिए 10 तारीक को आपको delivery होगी और यह सब आप यहां पर detail देखने के बाद आप यह बज़े की बीच में आपको आपका account statement डिलीवर हो जाएगा तो इसमें जो other functions है उन्हें आप use कर सकते हैं जैसे address manage करना है तो आप यहां से use कर सकते हैं other जो चीज़े आप facilities आगर आप देखना चाहते हैं इसमें और explore कर सकते हैं और यह starting phase में अभी देरे देरे इसमें और भ आप अगर घर से बाहर रहते हैं और आप चाहते हैं कि आपकी यह चीज़े जो family members को मिलने चाहिए आप इतना व्यस्त रहते हैं कि नहीं provide करा पाते हैं तो आप online delivery के लिए यह pickup के लिए request कर सकते हैं यह काफी useful service है जो अभी तक सरकारी bank को मैं हमें देखने को नहीं मिलती थ मगर यह service अब यह provide की जा रही है तो आप इसको use कर सकते हैं इसका फाइदा ले सकते हैं तो बैंक जाने का समय नहीं मिल पाता है तो यह service I think काफी useful है मैं ऐसी तरह आगे भी इसी तरह की और useful videos अप्रोड करता हूँ आज के लिए इतना ही नमस्कार